और सीधे बाद आप राइपूर की करेंगे ल्वी की बैठक खत्म हो चुकिये ग्रे मंत्रिया मिक्षा इस बैठक को ले रहे थे और आज मेंने सामने नव निर्वाचीत कि विजानसभा के सदस्य बैठे हैं जैसा बताया कि कुछ लोग नए हैं कुछ लोग बहुत अनुबवी हैं मंत्री भी रहे हैं और इस पार्टी से भी रहे हैं अगर हम सब लोग जब विधाय के नादर जूंकर आते हैं तब हम सब के संग्यान में होना चाहिए कि हम एक दरों नहीं कर दो क्षाल मेर्म में जाते हैं जब कर दो दोनिया के कहीं पंदीत आते हैं मिडिया जबद के कई विधान लोग आसंता करते थे कि भारत कैसे चलेगा भारत में लोगतंत्र कैसे चल रहा है भारत खंड खंड भी खर जाएगा हुआ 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 कि 75 साल हुए पीछे मूर कर देखते हैं तो हम सब ने पुरेदेश ने इकठा मिलकर सभी दरों ने हुआ है हमारे लोगतंत्र की जड़े पाताल से भी गहरी करतर पूरी दुनिया को इस अंदेश दिया है कि हम सब्सक्राइब त्रीस तरियर लोगतंत्रिक व्योस्ता को हमने बड़े सभलता के साथ नकेवल आत्मसाथ किया है इसके सूपल भी जड़ता जट पहुंचाए और जब जन्प्रतिनीदी की बात करते हैं जब हमारे यहां तीन प्रकार के जन्प्रतिनीदी होते हैं एक तो लोकल बॉडिज के होते हैं एक हमारी विधान सभाएं है और एक लोग सभा राजय सभा का भी जन्प्रतिनीद्यों का प्रकार हमारे यहां बना है और कई सारे लोग ऐसे हैं जो तीनों प्रकार से काम करते करते हैं जन्ता का पार्टी का पतिनी दिद्व करते हैं कि मिद्वाद जब में यहां आएंगों तब पूरा समय सानी आपका देखा हैं कि समय सानी में कई ब्रकार की चीजे बारिक यां कानोनी पेच इस सब का आपके सामने बहुत अनुभवी लोगों ने कि पुद्वोधन किया है और आपको इससे लावनमिक में किया है कि परन्तु हमारे राधितिक शेत्र में चुने हुए प्रतिनिती चाहे व्योस्ता है पहले कि राजा साही व्योस्ता थी अब लोग साही व्योस्ता है कि परन्तु राज धर्म की कल्पना हमारे हां बहुत समय से रुगवेद महाबारत काल और उसके बाद में भी चानक ये वगरे के विद्वानों के कई प्रकार के ग्रंथू में दिखाई पड़ती है कि उसको अगर आज के परिप्रेक्स में हम देखें तो विधायत का रोल बड़ा महत्यपूर्ण होता है पॉलिसी मीतियां पार्टी के कारेप्दति और पार्टी के उद्देशों की परिपूर्ति के लिए भी काम करना और राज्यकी इन टोटो कुल मिला कर सुखाकारी के लिए भी काम करें लोकल पॉडिस के जन प्रतिनिती होते हैं उनके लिए बड़ा सराल होता है उनको रोजमला के कामों के लिए चाहिविंसी पार्टियों दैसिल परचाज हो जिला परचाज तो उसके एड्रेस करना होता है विधायकों को मैंने जो कहाई इन प्रकार से काम करना पड़ता है और सांसदों को पूरे देश के निती निर्धारण पूरे देश का बजेट इस अभी क्षेत्रों के लिए समान सुरक्षा विदेश और कानून बनाने की प्रक्रिया और अपना मत्रक्षेत्र और पार्टि इस प्रकार की जिम्मेदारी बड़ी बड़ी हैं हमारी बहुपक्सिय संसदिय लोगत्री प्रणाई में निश्ची हो और जब हम सब्दप्रयों करते हैं प्रभावी विदायत कैसे बनना है तो तीनों के लिए कि हमने अपने आपको तयार करना होता है और इसके लिए मेरे हिसाब से हम सब जो जनप्रतिंदी होते हैं हमारा स सायके चाहिए और प्रता होनी चाहिए और कुषनता भी होनी चाहिए और उच्षूक्ता भी रखनी पड़ती है क्यूंकि उच्षूक्ता ऐसे ही जिग्या साह से ही राज्य और अपने क्षेत्र का हम बला कर सकता है और यह सारा पसंदता के साथ करना होता है कि मैं हम सभी को मेभी इसमें आजा तो हमें किसी में कि इन्मीटेशन नहीं बेजाए कि आए और चतिसगर के हम सब अपने आप चतिसगर और देश की सिवा करने के लिए आगे आए हैं जब आगे आए हैं तो कठिनाहिया भी आएगी समस्या भी आएगी तो सदेव प्रसंद रहते हुए लोग संपत्र लोगों का संपत्ध भी होना चाहिए अपने क्षेत्र में लोग संग्र का मतलब है सद प्रभुति के लोगों का संगढ़ीत करना चाहिए विधाई दाईतों का निर्वहन करना चाहिए और इसके साथ साथ पार्टी के उन्देश और नितियों को भी जमीन पर होतारना चाहिए इस सब में प्रसंदता बहुत बड़ी चीद है वरना दिरे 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 जनता हमारा संपर्ट करना ही छोड़ देती है मैं आपको मेरे अंभोग के आदार कर कह सकता हूं मैं पहली बार विधायक चूंकर गया तब बड़ी युवा अवस्ता में गया था तीज तर्रार मिचा थे वर्दावी देव तर्रार था पर दिरे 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 समद में आ गया कि प्रसंदता सबसे बड़ी चीद है हस्टे हस्टे ह्श्टे ह्टे ही राएकों का निर्वान करना कि इसके लिए उसलता चाहिए और स्भाव में प्रिव्तन करना पड़ेगा और इस लिए मैंने मेरे सभाव के अंदर बहुत सारा प्रिवतन इतनी उंग्र के साथ हैं उंग्र ही kap Scottish और कुछ अभूभ भी करता है कि दो अधिकारियों के साथ शेत्र के विकास के साथ हमेशाथ जनप्रतिनितिका संगर्ष रहता है कि मैं विश्टेड इंट्रेस्ट की बात नहीं करता है प्रणतु जनता की समस्याओं के लिए भी संगर्ष रहता है कि हमने समझना पड़ेगा कि अर्धिकारी एक निश्चीक प्रकार की कालियों इतना जो स्टेट लेवल पड़ता ही हुए इसके अधीन काम करें इसका बजिट्री प्रूविशन होता है इसकी योजनाय होती है योजनाय की कुछ सर्दे होती है और हमारा प्रॉब्लेम है कि और लोग आ गए तो हम क्या करें प्राग से पौन उठा कर कह देते हैं और इससे अधिकारियों के साथ हमारी जो कटूता होती है वो खुल मिला कर शित्र की सिवा नहीं करें अ हमने एट्मिस्ट्रेशन को समझ कर लिग कर देने की आधर जोंग करनी करनी है तो यह उतना ही आगे काम जदी